Hello everyone, welcome back to this channel. आज की इस video में मैं आपके साथ EVS की Practice Worksheet शेयर करने जा रही हूँ। इस तरह की Practice Worksheet बना के आप इजीली बच्चों को 1st term की exams के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। इस तरह की वर्कशीट मैंने आपके साथ पहले भी शेयर की है। ये EVS की वर्कशीट है। इससे पहले मैंने आपके साथ हिंदी, इंग्लिश और मैथ्स से related 1st term sample worksheet share की है। अगर आपने उसे नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो को पूरा एंड तक देखें। वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगे तो प्लीज इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके फ्रेंड्स एंड फैमिलीज के साथ शेयर जरूर करें।
Here is the first question, fill in the blanks with appropriate answer. यहाँ पे फिलिंग द ब्लैंक्स में कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, सेंटेंसेस दिए गए हैं जिसे बच्चे को पढ़ना है और इसे फिल करना है। जैसे पहला सेंटेंस है, most of the dash is covered with water. So what is covered? Most of the, so most of the earth. Earth जो है वो आधा पानी से घिरा हुआ है, so most of the earth is covered with water. Next, we breathe in air through our dash. So how do we breathe air? Through our nose. तो यहाँ लिखना है nose. Next, a small family is also known as dash. तो स्मॉल फैमिली को हम और क्या कहते हैं? न्यूक्लियर फैमिली। तो बच्चे को यहाँ पे न्यूक्लियर की स्पेलिंग लिखनी है, nuclear family. Next, and dash is used to take the sick और इंजर्ड पीपल टू the hospital. जब हम सिक होते हैं या इंजर्ड होते हैं तो कौन हमें हॉस्पिटल लेके जाता है? An ambulance. तो यहाँ पे लिखना है an ambulance. Next, our father and our mother are our dash. तो हमारे फादर और मदर हमारे क्या हैं? पेरेंट्स। तो यहाँ पे बच्चे को पेरेंट्स लिखना है। इस तरह से बच्चों को फिलिंग द ब्लैंक्स वे में वर्कशीट्स दी जाती हैं उनके एग्जाम में। तो इस तरह से बच्चों को जो भी टॉपिक पढ़ाया गया उस तरह से आप बना के फिलिंग द ब्लैंक्स वे में उन्हें प्रैक्टिस करवा सकते हैं। Here is the next question, fill correct letters to complete the words. यहाँ पे कई सारे वर्ड्स दिए गए हैं जो कि फिलिंग द ब्लैंक्स वे में है। बच्चों को इन वर्ड्स को आइडेंटिफाई करना है और उनके करेक्ट लेटर को फिल करते हुए वर्ड को कंप्लीट करना है। ये जितने भी वर्ड्स मैंने लिए हैं ये बच्चों को अभी तक जो भी पढ़ाया गया है उससे रिलेटेड, उन चैप्टर से रिलेटेड जो भी डिफिकल्ट वर्ड्स हैं उनमें से दिए गए हैं। बच्चों को इसी तरह से एग्जाम्स में भी दिए जाते हैं। जैसे पहला देखिए यहाँ पे O dash G A dash N, तो ये क्या हो जाएगा? Organs, O R G A N S, organs. Next U P dash dash F T, तो ये हो जाएगा uplift. Next K N double E knee. Next R A I N B O W rainbow. Next S T A R S stars. उसी तरह से C R A B crab. Next B O D Y body. Next H A B I T S habits. Next W double E K week. Next C L E A N clean. Next N A I L S nails. Next है M E A L meal. Next E X E R C I S E exercise और नेक्स्ट है सी ओ एम बी। तो इस तरह से बच्चों को आप भी जो भी लेसन बच्चों को पढ़ाए गए हैं उससे के जो भी डिफिकल्ट वर्ड्स हैं बच्चों को आप इस तरह से फिलिंग द ब्लैंक्स वे में देके उनकी जो वर्ड्स की प्रैक्टिस करवा सकते हैं। Here is the next question, cross the wrong word and tick the correct answer. यहाँ पे कई सारे स्टेटमेंट्स दिए गए हैं जिसमें को बच्चों को पढ़ना है और जो करेक्ट आंसर है उसे टिक करना है दिए गए ऑप्शन में से और जो रॉन्ग है उसे रॉन्ग करना है। जैसे पहला देखते हैं, we must trim once a week. तो हमें हफ्ते में एक बार क्या ट्रिम करना चाहिए, हेयर या नेल्स? सो नेल्स। तो बच्चे को इसे टिक करना है और हेयर गलत है तो इसे क्रॉस करना है। Next, we must wash our hand before and after what, meal और वर्क। तो हमें आफ्टर और बिफोर हैंड वॉश करना चाहिए, किसके बाद, खाने के बाद या काम करने के बाद? सो खाने के बाद, तो इसे टिक करेंगे और इसे क्रॉस करेंगे। Next, it is safe to play with fire और टॉय। सो टॉयज करेक्ट है और फायर रॉन्ग है। Next, our clothes are stitched by a, हमारे जो क्लॉथ होते हैं वो कौन सिलता है, टेलर या कोबलर? सो टेलर, टेलर को टिक करना है, कोबलर को क्रॉस करना है। Next, the water of sea is dash, sweet और सॉल्टी। तो जो सी का वाटर होता है वो क्या होता है, स्वीट होता है या सॉल्टी? सो सॉल्टी, तो इसे टिक करना है और इसे क्रॉस करना है। Next, living in a family makes us feel safe और डेंजर। सो फैमिली में जब हम रहते हैं तो हम सेफ फील करते हैं, इसे टिक करेंगे और डेंजर को क्रॉस करेंगे। तो इस तरह की वर्कशीट भी बच्चों को आप इजीली जो भी टॉपिक पढ़ाया गया है उससे रिलेटेड इस तरह के स्टेटमेंट्स दे सकते हैं और इजीली घर पे प्रैक्टिस करवा सकते हैं। Here is the next question, write down the names of body parts used in the following action. यहाँ पे कई सारे एक्शंस दिए गए हैं, बच्चों को इन्हें पढ़ना है और इन एक्शंस को करने के लिए हमारा कौन सा बॉडी पार्ट यूज होता है उसे दिए गए जगह पे लिखना है। जैसे यहाँ पे लिखा है किकिंग, तो हम जब किक करते हैं तो हम कौन से बॉडी पार्ट को यूज करते हैं, लेग का, तो हमें यहाँ लिखना है लेग। उसी तरह से यहाँ है पेंटिंग, तो पेंटिंग करते हुए, करते वक्त हमें क्या यूज, हम कौन सा बॉडी पार्ट यूज करते हैं, सो हैंड्स, तो यहाँ लिखना है hands. Next jumping, legs. Next cycling, again legs. Swimming, so swimming के लिए हम हैंड और लेग दोनों का यूज करते हैं, so hand and legs. Next reading, so reading के लिए हम क्या यूज करते हैं, आईज, तो यहाँ लिखना है आईज। नेक्स्ट ईटिंग, ईटिंग के लिए यूज होता है कौन सा body part, mouth. Hearing, hearing के लिए हम क्या यूज करते हैं, ईयर्स। सो इस तरह से बच्चे को कई सारे एक्शंस दिए दिए जाते हैं और कौन से बॉडी पार्ट को यूज किया जाता है उससे रिलेटेड बच्चे को बॉडी पार्ट लिखते हुए इस वर्कशीट को कंप्लीट करना है। Here is the next question, write two example of each of the following. यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं जिनके बच्चों को दो दो एग्जाम्पल लिखते हुए इस वर्कशीट को कंप्लीट करना है। जैसे ये है वाटर एनिमल, तो बच्चे को दो वाटर एनिमल के नेम लिखने हैं। जैसे क्या हो सकता है, फिश, क्रैब। फिश और क्रैब वाटर एनिमल्स हो गए। उसी तरह से इंसेक्ट, तो इंसेक्ट में कौन से एनिमल्स आ सकते हैं, जैसे बटरफ्लाई, एंट।
Next farm animals, तो फार्म एनिमल्स के नेम लिखने हैं बच्चे को, जैसे cow, buffalo. Next pet animal, तो पेट एनिमल कौन कौन से हो सकते हैं, जैसे dog, cat. Next wild animal, so lion, tiger. इस तरह से बच्चे को जो भी टाइप्स ऑफ एनिमल्स दिए गए हैं उनके दो एग्जाम्पल देते हुए इस वर्कशीट को कंप्लीट करना है। Here is the next question, fill in the blanks with the help of the given word in the box. यहाँ पे बच्चों को कुछ फिलिंग द ब्लैंक्स वे में कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं, जिस बॉक्स में जो भी वर्ड्स दिए गए हैं उनकी हेल्प से इन ब्लैंक्स को फिल करना है। जैसे पहला है cut your dash once a week. So once a week what we should cut? Nails. तो बच्चे को यहाँ लिखना है nails. Next, dash your teeth twice a day. So brush. Brush your teeth twice a day. Next, take a dash every day. So what we should take? Bath. Take a bath every day. Next, clean your dash with a clean handkerchief. So clean your nose. Next, do dash daily. So do exercise daily. Next, always drink clean. We should always drink what? Clean water. Next, wash your dash before and after meal. So what we should wash before and after meal? Hands. Next, comb your dash properly. So what we should comb? Hair. Next, next wash dash and dash before eating. So what we should wash before eating? Vegetable and fruit. So wash vegetables and fruits before eating. इस तरह से बच्चों को गुड हैबिट से रिलेटेड इस तरह की वर्कशीट्स में, इस तरह से फिलिंग द ब्लैंक्स वे में भी वर्कशीट्स दी जाती हैं, तो इस तरह से भी बच्चों को आप गुड हैबिट्स की प्रैक्टिस करवा सकते हैं। Here is the next question, match the following. बच्चों को यहाँ पे मैचिंग की वर्कशीट दी गई है, जिनको बच्चों को एक साइड में कुछ वर्ड्स या स्टेटमेंट दिए गए हैं जिसको बच्चों को अदर साइड से मैच करना है। जैसे पहला है समर। सो समर किसके साथ मैच होगा? In summer what we need to wear? We need to wear cotton cloth. So बच्चे को समर को कॉटन क्लॉथ से मैच करना है। सेम वे जंक फूड, तो यहाँ पे कोई जंक फूड ऐसा दिया है, सो बर्गर और पिज्जा जंक फूड है, तो इसे भी बच्चे को मैच करना है। नेक्स्ट लंच, तो लंच हम कब करते हैं? आफ्टरनून में, so lunch we do in afternoon, तो इसे मैच करेंगे। Winter, in winter we wear woollen cloth. Next carrom board, तो कैरम बोर्ड क्या है? इंडोर गेम है, तो इसे मैच करना है। अब बार्बर, तो बार्बर किस लिए हेल्प करते हैं हमें? कट आवर हेयर्स, तो barber cut our hair. Next, we take bath in, where we take bath in? In the bathroom. Next, a blacksmith. So what does the blacksmith do? It repairs things of iron. Next, festivals of light. तो फेस्टिवल्स ऑफ लाइट को हम क्या कहते हैं? दिवाली। तो इस तरह से बच्चों को मैचिंग की वर्कशीट दी जाती है, जिसमें बच्चों को जो भी टॉपिक पढ़ाए जाते हैं उससे रिलेटेड कुछ वर्ड्स दिए जाते हैं जिनको बच्चों को ढूंढना है और मैच करना है। तो इस तरह से भी बच्चों को आप मैचिंग की वर्कशीट देते हुए बच्चों की प्रैक्टिस करवा सकते हैं। Here is the next question, write true for correct statement and false for wrong statement. तो ये बच्चों को ट्रू एंड फॉल्स से रिलेटेड वर्कशीट है जिसमें बच्चों को हर एक सेंटेंस को पढ़ना है। अगर वो सेंटेंस करेक्ट है तो बच्चों को ट्रू लिखना है और फॉल्स वाले स्टेटमेंट के सामने फॉल्स लिखना है। जैसे पहला है there are no helpers in a school, तो स्कूल में कोई हेल्पर्स नहीं होते, क्या ये स्टेटमेंट करेक्ट है? नो, होते हैं, तो ये हो गया false. Next, December is the hottest month, क्या दिसंबर हॉटेस्ट मंथ है? नो, सो ये भी स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो इधर लिखेंगे false. Next, we can live without food, तो क्या हम फूड के बिना रह सकते हैं? No, so this is also false statement. Next, our ear help us to hear, yes, हमारा ईयर हमें हेल्प करते हैं सुनने के लिए, तो ये हो गया true statement. Next, we wear raincoat in rainy season, हम रेनी सीजन में रेनकोट पहनते हैं, क्या ये सही बात है? So yes, so it is true. Next, a train moves on the road, क्या ट्रेन जो है वो मूव करती है रोड पे? No, it moves on a railway track, तो ये जो स्टेटमेंट है ये गलत है, तो यहाँ लिखेंगे false. Next, a small family है फाइव और मोर मेंबर्स, एक छोटी फैमिली में पांच या उससे ज्यादा लोग होते हैं, तो क्या ये स्टेटमेंट करेक्ट है? No, so this is also false. Next, we all need water, air and food to live, हमें जीने के लिए वाटर, एयर, फूड की जरूरत होती है, तो क्या ये सही बात है? यस, तो यहाँ होगा ट्रू। तो इस तरह से बच्चों को आप इस तरह से ट्रू एंड फॉल्स से रिलेटेड वर्कशीट दे सकते हैं, इसलिए घर पे प्रैक्टिस करवा सकते हैं। Is the next question, write one word answer for each sentence. यहाँ पे बच्चों को वन वर्ड आंसर देने हैं हर एक सेंटेंस के। जैसे पहला है the animals which have six legs are called, जो एनिमल जिनके छह लेग्स होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? इंसेक्ट्स। तो यहाँ पे बच्चे को लिखना है insects. Next, festivals of colours is, तो फेस्टिवल ऑफ कलर कौन सा होता है? होली, तो बच्चे को होली लिखना है। Next, we get wool from, हमें वूल कहाँ से मिलता है? शीप के थ्रू, तो यहाँ लिखना है sheep. Next, national animal of India is tiger. Next, the cloth we wear in the school is, हम जो क्लॉथ स्कूल में पहनते हैं उसे हम क्या कहते हैं? यूनिफॉर्म, तो बच्चे को यहाँ लिखना है uniform. Next, we have dinner in the, हम डिनर कब करते हैं? नाइट में, so we have dinner in the night. तो इस तरह से बच्चों को वन वर्ड आंसर से रिलेटेड भी कुछ सेंटेंसेस दिए जाते हैं जिनको बच्चों को वन वर्ड में आंसर को कंप्लीट करना होता है। Here is the next question, answer the following question. यहाँ पे बच्चों को कई सारे क्वेश्चंस दिए गए हैं जिनके बच्चों को क्वेश्चन को पढ़ना है और उनके आंसर्स को दिए गए जगह पे लिखना है। जैसे पहला है, what are the four magic words we should always use, कौन से ऐसे फोर मैजिक वर्ड्स हैं जो हमें हमेशा यूज करने चाहिए? So answer will be the four magic words we should always use are thank you, please, sorry and excuse me. Next, what are the parts of plant? So कौन कौन से पार्ट्स ऑफ प्लांट हैं वो बच्चे को यहाँ पे दिए गए जगह पे लिखना है। जैसे Parts of plants are stem, roots, flower, fruit and leaves. Next, what are the five sense of organs in our body? कौन से फाइव सेंस ऑफ ऑर्गन्स है हमारे बॉडी में, उसके आंसर को बच्चे को लिखना है। सो आंसर हो जाएगा the five sense of organs in our body are ears, nose, eyes, skin and tongue. Next, what are the means of transport? कौन कौन से मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट होते हैं? सो आंसर हो जाएगा the means of transport are land transport, air transport and water transport. इस तरह से बच्चों को हर एक क्वेश्चन को पढ़ना है, उनके करेक्ट आंसर को करेक्ट सेंटेंसेस के साथ लिखते हुए इस वर्कशीट को कंप्लीट करना है। That's all for today's videos friends. I hope कि आपके बच्चों के लिए ये EVS की वर्कशीट काफी हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे अपने बच्चों के लिए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें। चैनल पे अगर आप न्यू हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आपसे मिलती हूँ अपनी अगली वर्कशीट के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.